Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Social School. इस वीडियो में class 9th history का जो लास्ट चैप्टर है आपका pastoralist in The Modern World, और इस चैप्टर का जो लास्ट सेगमेंट है जहां पर हम अफ्रीका की कहानी पढ़ने वाले हैं वो डिस्कस करेंगे। अभी तक चैप्टर में आपने क्या देखा? अभी तक चैप्टर में आपने देखा कि किस तरह से जो pastoralist नोमैडिक कम्युनिटी इंडिया में रहती है वो कैसे रहती है, कहां रहती है। फिर उसके बाद में एक कदम आगे बढ़ते हुए आपने देखा कि कॉलोनियल पीरियड में उस पैस्टोरलिस्ट कम्युनिटी ने क्या सफर किया। ठीक है, अब जैसी कहानी इंडिया में रही है ठीक वैसी ही कहानी आपको वर्ल्ड के दूसरे पार्ट्स में भी देखने को मिलेगी कि जो पैस्टोरलिस्ट रहे उनकी लाइफ किस तरह से अफेक्ट हुई कॉलोनियल पीरियड में, वर्ल्ड में और कहां पेस्टोरल कम्युनिटीज रहती हैं। तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए हम इस पार्ट को स्टार्ट करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको बड़ी पिक्चर समझ में आ गई कि आखिरकार है क्या कहानी। ठीक है, तो अभी तक हमने इंडिया और उसके वाला पार्ट कंप्लीट कर लिया। इंडिया और इंडिया में जो कॉलोनियल पीरियड में पैस्टोरलिस्ट कम्युनिटीज ने इफेक्ट, अ, सफर किया था उतना पार्ट कवर कर चुके हैं। अब हम अफ्रीका की कहानी पढ़ेंगे। एंड हियर वी गो। अब देखिए क्या है pastoralism in Africa. Pastoralism in Africa क्या कहता है कि जिस तरह से इंडिया की पूरी कहानी थी उसको जोड़ते हुए उसी लाइन पे अब आपको अफ्रीका की स्थिति समझना है। तो अफ्रीका कोई कंट्री नहीं है, पहली चीज। बहुत सारे बच्चे जो थोड़ा सा ज्योग्राफी में हाथ टाइट है जिनका, तो वो मैप्स, कॉन्टिनेंट, कंट्री इनमें बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो सात कॉन्टिनेंट है, उन सात कॉन्टिनेंट्स में से एक कॉन्टिनेंट अफ्रीका भी है, दिस टाइम फॉर अफ्रीका। ठीक है, तो ये जो अफ्रीका का कॉन्टिनेंट है, इस कॉन्टिनेंट को जैसे देखोगे तो पूरे के पूरे कॉन्टिनेंट में बहुत सारे अलग-अलग क्या रह रहे हैं, बहुत सारे अलग-अलग पैस्टोरलिस्ट ग्रुप रह-, ग्रुप्स रहते हैं। इस कॉन्टिनेंट के अंदर मल्टीपल कंट्रीज हैं, जैसे साउथ अफ्रीका एक कंट्री है, कीनिया एक कंट्री है, समझ में आ रहा है ना। तो ऐसे बहुत सारे देश हैं। अब उन देशों की बाउंड्री को दो मिनट के लिए हटा के अगर हटाते हुए अगर जैसे देखें तो अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग पैस्टोरलिस्ट कम्युनिटीज रहती हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। ठीक है, अ, Africa over world, over half the world's pastoral population lives in Africa. World में जितने भी पेस्टोरल ग्रुप्स रह रहे हैं ना पूरी दुनिया में, उसमें से आधे पेस्टोरल ग्रुप्स जो हैं वो अफ्रीका में रहते हैं। मतलब आप कह सकते हो कि Africa is a continent of pastorals and nomadic communities. We can say Africa is a continent of tribes. ठीक है, क्योंकि बहुत सारे, जैसे अगर आप देखेंगे तो अफ्रीका पे जीवन ही वैसा है, क्योंकि, अ, हमने इंडिया वाले केस में भी पढ़ा था, अगर आप कनेक्ट कर पाओगे तो क्या कि इकोलॉजिस्ट लोग ये सजेस्ट करते हैं कि pastoralism, nomadism is the best way of life which suits ecologically and geologically, uh, in these type of regions, जहां पे ड्राई रीजन है या फिर जहां पे बहुत ज्यादा सर्दी वगैरह होती है तो ठीक है। तो, uh, even today over 22 million Africans depend on some form of pastoral activity for their livelihood. आज भी 22 मिलियन मतलब क्या, 2 करोड़ 20 लाख अफ्रीकन ऐसे हैं जो अपना जीवन यापन करने के लिए किसी ना किसी तरीके से पेस्टोरल एक्टिविटी पे, किसके ऊपर, पशु के ऊपर, जानवरों के ऊपर निर्भर करते हैं अपना जीवन यापन करने के लिए, ठीक है। They include communities like Bedouins, Berbers, Masai, Somali, Boran, Turkan. तो ये क्या है, ये अलग अलग पेस्टोरल कम्युनिटी के नाम है। जैसे आपने इंडिया में देखा था गुज्जर्स, गुज्जर बकरवाल्स, गद्दीस, धंगर्स, उसी तरह से अफ्रीका के जो प्रोमिनेंट पेस्टोरल ग्रुप्स हैं तो वो ये हैं बेदुइंस वगैरह, ठीक है। तो जैसे अगर आप देखोगे तो नदर्न पार्ट में बेदुइंस रहते हैं, क्लियर हो रहा है। तो इस तरह से क्या है, कन-, अ, पूरे कॉन्टिनेंट के अलग अलग पार्ट में सोमाली, जो सोमालिया वाला क्षेत्र है वहां पे सोमाली रहते हैं, क्लियर हुआ। तो ऐसे अलग अलग बहुत सारे क्या है पेस्टोरल, अ, ग्रुप्स हैं, जैसे टुरेग्स भी हैं अफ्रीका के पेस्टोरल। इनफैक्ट मैं आपको एक चीज बताता हूं, जब आप बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी वगैरह करोगे ना, तो अफ्रीका को जब पढ़ोगे आप, अफ्रीका की ज्योग्राफी को पढ़ोगे, तो अफ्रीका की ज्योग्राफी में अफ्रीका की ह्यूमन ज्योग्राफी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है, जहां पे आपको ये देखने को मिलता है क्या कि वहां पे बहुत सारे अलग-अलग ट्राइब्स हैं, अलग-अलग पेस्टोरल ग्रुप्स हैं, और जिनके कुछ-कुछ अलग-अलग रीति रिवाज हैं, एक दूसरे से अलग हैं, और ये आपस में लड़ते भी है बहुत ज्यादा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे चैप्टर में, तो, uh, these are some of the prominent pastoral groups who are found in Africa. Most of them now live in semi-arid grasslands or arid deserts where rain-fed agriculture is difficult. ठीक है, तो अब क्योंकि पूरा का पूरा अफ्रीका जैसे देखोगे तो majority of the Africa, African continent जो है तो वो ड्राई रीजन में आता है। अब जब ड्राई रीजन में मेजोरिटी ऑफ द अफ्रीका आ रहा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि खेती उतनी पॉसिबल नहीं है। तो अब जब रायकास के साथ भी क्या स्थिति आ रही है, राजस्थान के जो रायकास है तो खेती उतनी पॉसिबल नहीं है, इस कारण से वो खेती के साथ साथ क्या करते हैं, खेती के साथ साथ जीवन यापन के लिए पेस्टोरल एक्टिविटीज को परफॉर्म करते हैं। Same is the case here also, समझ में आया? तो they raise cattle, camels, goat, sheep and donkeys and they sell milk, meat, animal skin and wool. तो इस तरह से भिन्न भिन्न प्रकार के पशुओं को पाला जाता है, ठीक है, ऊंट लगा के, ऊंट, भेड़, बकरी, अ, गधे सब यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। और साथ ही साथ क्या है, वो दूध वगैरह बेचते हैं, मीट, मतलब ये वही एनिमल प्रोडक्ट्स बे-, बेचते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं। Performs trade and transport pastoral activity along with the agriculture and some do variety of odd jobs. तो जीवन यापन का जो प्रमुख, अ, स्रोत है वो आपको देखने को यहाँ पे मिल ही रहा है, समझ में आ रहा होगा कि खेती करते हैं कुछ जहां पे खेती पॉसिबल है, या फिर जानवरों को पालते हैं। जानवरों को पालने के साथ साथ में क्या हो रहा है कि कोई ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज में है जुड़ा हुआ है, अ, या फिर कुछ variety of odd jobs, construction वगैरह इस तरह से। पॉवर्टी, अ, जैसे अगर आप देखोगे तो Africa as a continent is suffering from poverty, diseases, ये सारी चीजें, तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग या फिर डेवलपमेंटल लेवल जो है उतना, उतना अच्छा नहीं है अफ्रीका में। This is the, uh, broad perspective of the continent. और इस कॉन्टिनेंट में बहुत सारे पेस्टोरल ग्रुप्स हैं, ठीक है। तो पेस्टोरलिज्म इन अफ्रीका वो चीज है। अब क्या हो रहा है ना कि पेस्टोरलिज्म था वहां तक ठीक था, जीवन यापन का तरीका जो था लोगों का तो नोमैडिक स्टाइल थी, अ, नोमैडिक स्टाइल के साथ साथ में जानवरों को पालते थे सारा सब कुछ। लेकिन फिर क्या हुआ कि अफ्रीका में पहुंच गए कौन, यूरोपियंस।
यूरोपियंस ने अफ्रीका को अपनी कॉलोनी बना ली, कॉलोनियलिज्म स्टार्ट हो गया। तो कॉलोनियलिज्म का प्रभाव पेस्टोरलिज्म पे क्या पड़ा, ठीक है। तो प्रत्यक्ष को प्रमाण क्या, क्योंकि आपने आगे पढ़ के आए हो सारा सब कुछ कि पेस्टोरलिज्म के ऊपर कॉलोनियलिज्म का एक बहुत डेट्रीमेंटल इंपैक्ट रहा है। कैसे? तो हमने इंडिया के केस में जो पूरा पढ़ा देखा, आपने जाना समझा कि प्रभाव जो रहे दुष्प्रभाव रहे हैं, ठीक है। तो वही पेस्टोरलिज्म, ठीक है, व्हेन, अ, जब पेस्टोरलिज्म के ऊपर क्या हुआ, कॉलोनिज्म का ग्रहण लगा, तो आपको वही इंडिया के केस के साथ में ही कंपेयर कंट्रास्ट करते चलना है। तो what were the changes during and after the colonial rule, ठीक है, how their lives have been changed, मतलब सेम कहानी वही है। History moves in a pattern. अब तो सीख गए होंगे तुम लोग कि History जो है ना, हर जगह की History जो रहती है तो वो एक पैटर्न में, जो बच्चे बोलते हैं ना History से डर लगता है सर बहुत ज्यादा, मैं आपको एक चीज बताता हूं, अगर आपने वो पैटर्न आइडेंटिफाई करना सीख लिया ना तो आपने सब सीख लिया। सिंपल सी चीज है, History हमेशा एक पैटर्न में चलती है, वो पैटर्न अगर आपने जान लिया समझ लिया तो आप सारी चीजों को फिर बहुत आसानी से कर पाते हैं। क्लियर हुआ? बस क्या होता है, जगह बदलती है, नाम बदलते हैं, टाइमलाइन बदल-, बदलती है, कैरेक्टर्स बदलते हैं, लेकिन वो History का जो चलने का तरीका है वो ऐसे ही है। अगर कॉलोनियल रूल आएगा तो उसका पैस्टोरलिस्ट के ऊपर एक नेगेटिव इंपैक्ट होगा। वही चीज आपको यहां समझ में आना चाहिए क्या कि कॉलोनियल रूल यहां भी आया तो यहां पे भी वैसे ही प्रभाव पड़ेंगे कि उनका एरिया जो है वो रिजर्व कर दिया जाएगा या फिर एरिया रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा, उनके मूवमेंट पे प्रॉब्लम आएगी, उनकी कैटल्स के साथ दिक्कत जाएगी, तो वही पैटर्न यहाँ पे भी रिपीट होगा, ठीक है। तो we will discuss some of these changes by looking at one pastoral community, the Maasai, ठीक है, मसाई इन सम डिटेल, मसाई, ठीक है, मसाई मतलब क्या है, माय पीपल, उस तरह से, ठीक है। तो मसाई कम्युनिटी जो है एक पेस्टोरल कम्युनिटी है which is one of the most prominent pastoral community of whole African continent, ठीक है, पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की एक प्रोमिनेंट कम्युनिटी है मसाई कम्युनिटी। तो हम क्या करेंगे कि सारी चीज मसाई कम्युनिटी के कंटेक्स्ट में पढ़ते चलेंगे, मतलब मसाई कम्युनिटी को रेफरेंस लेके फिर पढ़ते चलेंगे हर चीज। तो the Maasai cattle herder live primarily in East Africa, तो they live primarily in East Africa, ये वाला जो पार्ट है ना इधर की तरफ रहते हैं वो लोग, ठीक है। तो ईस्ट अफ्रीका में रहते हैं, तो broadly they cover two countries, एक कीनिया और दूसरा, ठीक है, तंजानिया, ठीक है। तो यहां पे ध्यान रखिएगा, तो 300,000 in southern Kenya and another 150,000 in Tanzania. तो मेजोरिटी पॉपुलेशन जो है उनकी कीनिया और मतलब सदर्न कीनिया हो गया और नदर्न तंजानिया हो गया, तो नदर्न नदर्न तंजानिया और सदर्न कीनिया यहाँ पे पूरे बसी हुई है मसाई कम्युनिटी, ठीक है, यहाँ पे पूरी मसाई कम्युनिटी बसी हुई है, यहाँ रहते हैं। क्लियर हुआ? अब देखो क्या है, तो मैं उम्मीद कर रहा हूं आपको एक ब्रॉड आइडिया क्लियर हो गया कि हाँ पेस्टोरलिज्म अफ्रीका में प्रोमिनेंट है, कॉलोनियलिज्म भी आएगा, और हम ये पूरा कॉलोनियलिज्म का पेस्टोरलिस्ट लाइफ के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ा, क्या क्या बदलाव ऐसे आए कॉलोनियल टाइम पीरियड में, वो सारा सब कुछ एक कम्युनिटी का रेफरेंस लेके चलेंगे। वो एक कम्युनिटी है मसाई कम्युनिटी। क्लियर है? अब देखो क्या है, तो where have the grazing lands gone, ठीक है, तो where have the grazing lands gone, इससे इससे क्या समझ में आ रहा है कि कॉलोनियल टाइम पीरियड में जिस तरह से आपने इंडिया के कंटेक्स्ट में देखा था, टाइटल समझ लो पहले कि जैसे जो भी कॉलोनियल पावर आती है, ब्रिटिशर्स आए, जर्मन्स आए, यहाँ पे अफ्रीका में जैसे देखोगे, तो उन्होंने क्या सबसे पहले किस तरह से इनको, इनकी लाइफस्टाइल को हैम्पर किया होगा कि इन लोगों के पास जानवर है बहुत सारे और जानवरों को ग्रेज करवाने के लिए बहुत सारी जगह चाहिए रहेगी, लेकिन अगर जगह कम होगी तो जानवरों के ऊपर दुष्प्रभाव पड़ना सुनिश्चित है, तय है। तो वही हुआ कि इन लोगों की सबसे पहले जगह कम होने लगी, ग्रेजिंग लैंड जो थी तो वो गायब होने लगी। उड़ी बाबा, ठीक है, ग्रेजिंग लैंड कैसे गायब हो सकती है? ग्रेजिंग लैंड गायब होने का मतलब यह है कि इन कॉलोनियल पावर्स ने उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाना चालू कर दिए किसी ना किसी तरह से, जिसके चलते ग्रेजिंग लैंड्स श्रैंक होने लगी, as we have seen in the case of India. ठीक है, as we have seen in the case of India. तो one of the problems the Masais have faced is the continuous loss of their grazing land. ठीक है, एक जो प्रॉब्लम मसाई, मसाई कम्युनिटी ने फेस करी, वो क्या प्रॉब्लम फेस करी? वो ये फेस करी कि उनकी जो ग्रेजिंग लैंड थी तो उसका कंटिन्यूसली वो ग्रेजिंग लैंड खोते चले गए, ग्रेजिंग लैंड कंटिन्यूसली खोते चले गए। तो before colonial time, colonial time के पहले क्या स्थिति थी देखो, तो Masai land stretch over vast area from North Kenya to the steppes of North Tanzania. ठीक है, मसाई लैंड की अगर हम बात करें तो पहले क्या होता है कि मसाई लैंड बहुत ज्यादा फैली हुई थी। ठीक है, कब? जब कॉलोनियल टाइम पीरियड नहीं आया। देखो ब्रिटिशर्स वहां नहीं आए उसके पहले की स्थिति क्या थी और आए उसके बाद की स्थिति क्या थी। तो before colonial times Masai land जो थी, मसाई लैंड यानी कि जहां वो रहते हैं, मसाई कम्युनिटी की जगह, ठीक है, Masai land stretch over vast area from North Kenya to the steppes of northern Tanzania. तो पूरा कीनिया ही मान के चलो, अब जो साउथ तक ही सिकुड़ के रह गए, एक समय पूरे कीनिया में फैले हुए थे, पूरी कीनिया, तंजानिया, ठीक है, इन देशों में फैले हुए थे। कौन? Masai community lived happily over there, और बहुत प्रेम पूर्वक वहां आराम से रहते थे, ठीक है, अपने जानवर चलाते थे, खुश रहते थे। अब क्या हो रहा, आ गए कॉलोनियल पावर्स। तो कॉलोनियल पावर्स में जैसे देखोगे तो आप क्या है, अफ्रीका के साथ एक केस क्या रहा मैं आपको बताता हूं कि अफ्रीका में पूरे यूरोप ने भंडारा किया, पूरे यूरोप ने भंडारा किया मतलब जैसे अगर आप देखेंगे तो एशिया में भी, इंडिया में ब्रिटिश आए, आगे और चले जाओगे तो डच पहुंचे, ठीक है, कहीं पोर्टुगीज पहुंचे, कहीं फ्रेंच पहुंचे। तो यूरोप से निकलते थे टोली बना के सब अलग-अलग जगह कब्जा कर लेते थे। अब वैसे ही पूरा अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो है ना, कभी आपने सोचा है कि एकदम ऐसा बराबर ऐसा लगता है कि जिस किसी ने, अ, कंट्रीज की लाइन जो है वो स्केल से खींच के बनाई होगी। तो अगर आप ऐसा सोचते हो तो सही सोचते हो। क्यों? क्योंकि ऐसा ही हुआ है। जब ये बहुत सारी यूरोपियन पावर्स अफ्रीका में आके बैठ गई थी ना, तो लड़ते थे आपस में। तो I guess if I am not wrong 1880, 1871 या 1875, ठीक है, उस टाइम पीरियड में क्या है, ग्रेट पावर्स सारी बैठती है यूरोप की, बोलते हैं कि यार अफ्रीका का बंटवारा कर लो क्योंकि अपन बहुत लड़ते हैं, ठीक है। तो उन्होंने प्रेम पूर्वक यहाँ पे अफ्रीका का बंटवारा किया था और इस तरह से ये बॉर्डर्स ड्रॉ आउट की गई थी ऑन पेपर कि अफ्रीका को बांट लिया जाए। क्यों? क्योंकि सारे यूरोपियंस वहीं आके बैठ गए थे अफ्रीका में। तो अमेरिका की भी कॉलोनी, यूरोपियन छोड़ो अमेरिका से भी बैठ गए थे लोग, अमेरिका की भी कॉलोनी, ब्रिटेन की भी कॉलोनी, जर्मन की भी कॉलोनी, डच की भी कॉलोनी, फ्रेंच की भी कॉलोनी, सब पूरे जो मैं कह रहा हूं ना इटालियन कॉलोनीज, सब लोग भंडारे में बैठे हुए थे अफ्रीका में, ठीक है। तो वैसे अगर आप देखोगे तो कॉलोनियल टाइम पीरियड में अलग-अलग यूरोपियन पावर ने अलग-अलग तरह से पेस्टोरल लाइफ को इफेक्ट किया है यहाँ पे। क्लियर हुआ? Coming back to the topic, बह गए हम कहां? तो European imperial powers scrambled the territorial positions in Africa, slicing up the region into different colonies, ठीक है। As I have explained you कि ये अलग-अलग यूरोपियन पावर्स आई, लड़ती थी आपस में, और उन्होंने क्या कर दिया कि अफ्रीकन टेरिटरीज को अलग-अलग स्लाइसेस में बांट लिया कि एक तेरा एक मेरा, ठीक है, उस टाइप से। तो in 1885, in 1885 Masai land was cut into half with an international boundary between British Kenya and German Tanganyika, ठीक है, तगनिका ऐसा कुछ है, इसका प्रोनाउंसिएशन देख लेना। ये एक कंट्री था पहले, ठीक है, एक कंट्री था, अब तंजानिया में मिला दिया गया इस क्षेत्र को, इस क्षेत्र को तंजानिया में मिला दिया गया। तो in 1885 Masai land was cut into half, तो 1885 में वही एक पार्ट कीनिया रह गया, तो एक ये ब्रिटिश कीनिया हो गया, दूसरा ये जो जर्मन तगानकिया जो है, ठीक है, तो ये किसको दे दिया गया है, ये आज तंजानिया के पास है, तंजानिया जो देश है उसके पास में, ठीक है। मैप पे अगर बताऊं तो ये कीनिया ऊपर हो गया और ये तंजानिया। तो अब क्योंकि क्या है कि यूरोपियन पावर्स ने जिसे स्लाइसिंग करना चालू की, तो तंजानिया उस समय पे जर्मन के अंडर में था और कीनिया जो था ब्रिटिश के अंडर में था, तो ऐसा यूरोपियन पावर्स ने बांट लिया। अब एक तो क्या मतलब ये तो पूरे एक साथ ही रहते थे मसाई लैंड में, लेकिन उनको विभाजित कर दिया गया आपस में, ठीक है। तो इस तरह से ध्यान रखिएगा, ग्रेजिंग लैंड कहां गई है, तो ग्रेजिंग लैंड अब जाएगी। तो कॉलोनियल पीरियड में जब डिवीजन हुआ, इसका इंपैक्ट क्या हो गया, इसका इंपैक्ट ये होगा कि best grazing lands were gradually taken over from the for white settlements and the Masai were pushed into the small areas in South Kenya and North Tanzania. अब जब डिवीजन होना चालू हुआ तो जगह डिवाइड करके उन्होंने क्या कर दिया, व्हाइट सेटलर्स को वहां पे सेटल करवाना चालू कर दिया। अफ्रीका के इतिहास में एक चीज जो इंडिया से थोड़ी सी अलग है वो क्या है कि यूरोपियंस इंडिया में आके बसे नहीं, लेकिन बहुत सारे यूरोपियंस यूरोप छोड़ छोड़ के अफ्रीका में बस जरूर गए थे। क्यों? क्योंकि उन्हें वहां पे रिसोर्सेज दिख रहे थे, पैसा दिख रहा था, और आ, पैसा दिख रहा था उसके साथ साथ उन्होंने देखा कि यार ठीक है यहाँ पे लेबर वगैरह मिल जाएंगे, स्लेव्स मिल जाएंगे, अपना जीवन चलता रहेगा। तो इस तरह से बहुत सारे आ, क्या देखने को मिलता है आपको, बहुत सारे जो यूरोपियंस थे वो आके बसते चले गए, ठीक है। जब यूरोपियंस आके बसते बसते चले गए तो वहां पे व्हाइट सेटलमेंट जो हुआ, तो अच्छी जगह उन्होंने व्हाइट सेटलमेंट के लिए जो व्हाइट थे उन लोगों ने रख ली, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि जो वहां के लोकल नोमैडिक पैस्टोरलिस्ट कम्युनिटीज थी तो वो कुछ ही पार्ट में रह गई, जैसे साउथ कीनिया में रह गए और नॉर्थ तंजानिया में हो गए, ठीक है। The Masai lost about 60% of their pre colonial lands, ठीक है। प्री कॉलोनियल लैंड जो ब्रिटिशर्स के या फिर कह सकते हैं जर्मन के आने के पहले जो उनके पास में लैंड थी ना, उसका साठ प्रतिशत हिस्सा जो है मसाई कम्युनिटी ने खो दिया, खो दिया। They were confined to an arid zone with uncertain rainfall and poor pastures, ठीक है। तो they were confined to an arid zone, अब एक सूखे क्षेत्र में रह गए थे वो बस, जहां पे पानी की कमी है, जहां पे खाने की कमी है, तो अब ऐसे में जानवर कैसे सर्वाइव करेंगे, समझ में आ रहा है ना। तो where have the grazing lands gone, तो उसके चलते आपको मतलब उस टॉपिक का एसेंस समझ में आना चाहिए कि with the colonial times, with the colonial rules, ठीक है, pastoralist communities were severely affected और क्या प्रभाव उन पर पड़ा था। फर्दर प्रॉब्लम्स, ठीक है, फर्दर प्रॉब्लम्स क्या है, तो expansion of cultivation and reservation of forest. और क्या समस्या हुई, और क्या समस्याएं हुई, तो देखो कल्टीवेशन एक्सपैंड होता चले गया, कल्टीवेशन एक्सपैंड होता चले गया। प्रॉब्लम ध्यान रखना कि what were the problems which came up with the colonial rule. Question अगर ऐसा आ गया अफ्रीका में, तो आपने एक तो देख लिया कि डिवीजन हो गया कंट्रीज का, कीनिया का, तंजानिया का, ये बता देना। दूसरा क्या है कि हर जगह अब ये जहां जहां गए ना कॉलोनियल पावर्स जहां जहां गए, इंडिया में भी जैसे आए थे, तो उन्हें क्या दिखता था कि टैक्स लगाओ, खेती करवाओ, ठीक है, और यहां से जो प्रोड्यूस होगा तो उसको ले जाएंगे, कॉफी वॉफी प्रोड्यूस करो, ठीक है, तो वो क्या होगा, जैसे घाना वगैरह इन सारे देशों से अच्छी rich variety of coffee produce होती थी और सब यूरोपियन मार्केट में बेचा जाता था, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, कल्टीवेशन को स्टार्ट किया, उसी के साथ साथ रिजर्वेशन पे भी फोकस किया, जैसा इंडिया में हुआ था। History moves in a pattern, वो पैटर्न पकड़ लेना बस, ठीक है। तो वही हुआ, देखो, तो the British colonial government in East Africa also encourage local peasant communities to expand cultivation. अब खेती ब्रिटिशर्स के सिर पे थोड़ी ना करेंगे, जमीन ही चाहिए रहेगी, तो वो ग्रेजिंग लैंड कम हो रही है, ठीक है। As cultivation expanded, pasture lands were turned into cultivated fields. तो जैसे जैसे खेती बढ़ते चले गई, जितनी भी पैस्चर लैंड्स थी उन सब पे खेती की जमीन कन्वर्ट कर दी है। Large areas of grazing land were also turned into game like game reserves, game reserves like the Masai Mara, the uh, Samburu National Park in Kenya and Serengeti Park in Tanzania. अब क्या रहा उसी के साथ साथ गेम रिजर्व से क्या मतलब है कि गेम खेलने जाते थे क्या? नहीं, गेम रिजर्व यानी कि जो बड़े बड़े वाइल्ड एनिमल्स थे तो उनके लिए क्या कर दिया गया, एरियाज को रिजर्व कर दिया गया, ठीक है, जहां पे क्या होगा, जहां पे मतलब जैसे आज wild life sanctuary, national park, biosphere reserve होते हैं उस तरह से। तो एक कारण ये भी रहा कि उनकी ग्रेजिंग लैंड कम कैसे हो गई, तो मसाई मारा नेशनल पार्क हो गया, समरू नेशनल पार्क कीनिया में, सेरेंगेटी नेशनल पार्क तंजानिया में, तो और ये किलोमीटर्स में, ठीक है, थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर्स में एरिया को ऐसे रिजर्व कर दिया गया जिसके चलते ग्रेजिंग लैंड कम हो गई है। समझ में आया? तो डिवीजन, कल्टीवेशन, रिजर्वेशन, इन चीजों के चलते ग्रेजिंग लैंड जो वहां की Maasai tribal community, Maasai pastoralist community थी, उनके पास ग्रेजिंग लैंड कम होते चलेगी। देखो मैं इसीलिए जब से ट्राइबल वर्ड निकलता तो मैं उसको करेक्ट करता हूं पैस्टोरलिस्ट। डिफरेंस है क्या? तो देखो एक ट्राइबल कम्युनिटी ट्राइबल हो सकती है, जंगल में रह सकती है, ठीक है, और वो ट्राइबल कम्युनिटी पैस्टोरलिस्ट भी हो सकती है, मतलब कि वो जानवरों के साथ रह रही है सारी चीजें, फाइन। लेकिन हर ट्राइबल कम्युनिटी पैस्टोरलिस्ट नहीं होती, तो ट्राइब एक बड़ा वर्ड हो जाता है। पैस्टोरलिस्ट और प्रिसाइज है कि जो जानवर वाले आदिवासी लोग हैं तो वो पेस्टोरल ट्राइब्स हो गए, ऐसा समझ में आया? आप इतने टेक्निकल में नहीं भी जाओगे तो यूनानिमसली यूज कर सकते हो, लेकिन क्योंकि chapter is pastoralism In The Modern World तो हम उसको पेस्टोरलिस्ट ही लिखे, ज्यादा बेहतर है। शब्दों का खेल है और कुछ नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो pastoralist were not allowed to enter these reserves, they could neither hunt animals nor graze their herds in these areas. और जब इस तरह से रिजर्वेशन हो गया तो पेस्टोरलिस्ट को बोल दिया ये दूर से, ठीक है, उनको अंदर नहीं जाने देते थे, ना वो हंटिंग कर सकते थे, ना अपने कैटल्स को ग्रेज करवा सकते थे। इसका इंपैक्ट क्या होगा? अल्टीमेटली आपने उनके एरियाज को श्रैंक कर दिया ना, आपने उनके ग्रेजिंग लैंड्स को क्या कर दिया, गायब, छूमंतर। तो अब उसका इंपैक्ट अल्टीमेटली यही होने वाला है कि जिस तरह से ग्रेजिंग लैंड उनकी धीरे धीरे डिसअपियर हो रही थी, तो what was the impact of this thing, इसका प्रभाव ये पड़ा कि the loss of finest grazing lands and water resources created pressure on the small area of land that the Maasai were confined within. ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रखने वाला है क्या, कि with the loss of finest grazing lands, जो बहुत अच्छी ग्रेजिंग लैंड थी वो तो अब सब चले गई, खेती में चले गई, रिजर्वेशन में चले गई, डिवीजन में चले गई, ठीक है। रिसोर्सेज जो थे वो कम होने लगे, स्मॉल प्लॉट ऑफ एरिया पे बहुत रिसोर्स, अ, प्रेशर था, ठीक, इंडिया के जैसा कनेक्ट करना है यहाँ पे, ठीक है। तो उसके चलते क्या मसाइज के पास में बहुत कम कम्युनिटी, वो बहुत कम लैंड रह गया grazing land. Continuous grazing within, uh, within a small area inevitably meant a deterioration of the quality of pasture. और कंटिन्यूअसली जब उस पे ही ग्रेजिंग होती रहेगी होती रहेगी तो जो क्वालिटी ऑफ पैस्चर निकल के आएगी उस लिमिटेड एरिया से वो बहुत खराब क्वालिटी होते चली जाएगी, ठीक है। Fodder was always in short supply, खाने की कमी है, जानवर बेचारे मुंह देखा करते थे एक दूसरे का, ठीक है, बोलते थोड़ा सा दे दे, ठीक है, तो वो आपस में लड़ते होंगे। तो उस तरह से क्या है कि फॉडर की कमी हो गई, ठीक है, जस्ट जोकिंग, खाने की कमी हो गई। Feeding the cattle became a persistent problem. तो अब समस्या ये है कि खिलाओगे क्या जानवरों को? अब ऐसा तो नहीं है कि जानवर को तुम पत्थर दे दोगे कि ये खा लो इनसे पेट भर लो, खाना तो उन्हें भी घास ही चाहिए ना। तो अब उनके लिए घास कहां से लाओगे? क्यों? क्योंकि जगह नहीं थी, अपने सिर पे घास उगाने से तो रहे, समझ में आया? तो what was the impact of disappearing grazing land? So these were the impact, क्या कि जो ग्रेजिंग एरिया है वो रिस्ट्रिक्टेड होते जा रहा था जैसे जैसे, तो छोटे स्मॉल प्लॉट्स ऑफ लैंड पे बहुत ज्यादा इंटेंस प्रेशर क्रिएट हो रहा था, और उस इंटेंस प्रेशर के चलते आपको क्या देखने को मिल रहा था कि जब एक्सटेंसिव ग्रेजिंग होती थी तो क्वालिटी ऑफ पैस्चर निकल के आता था, that was not up to the mark, ठीक है। Fodder was always in short supply, और उसी के चलते क्या है कि feeding cattles became a persistent problem. I hope you people got my point, ये आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए, समझ में आ गए, ठीक है। तो ये आपने उतना समझ लिया कि ग्रेजिंग लैंड्स क्यों कम हो रही है, कैसे कम हो रही है, उसका प्रभाव क्या पड़ा। उसी के साथ साथ और भी कॉलोनियल टाइम पीरियड में और क्या चेंजेस आए। एक बड़ा क्वेश्चन अगर आता है कि what were the changes being introduced in Africa during the colonial rule, India नहीं पूछ रहे हैं अफ्रीका, तो कहानी लगभग लगभग सेम ही है, लेकिन आपको अफ्रीका के कंटेक्स्ट में अफ्रीका के एग्जांपल देके लिखना होंगे। तो अगला क्या है, द बॉर्डर्स आर क्लोज्ड।
बॉर्डर्स आर क्लोज मतलब क्या है कि अब उनको रिस्ट्रिक्शंस में डाल दिया गया कि तुम इससे बाहर नहीं जा सकते। जैसे इंडिया में क्या फॉरेस्ट एक्ट के चलते reserved area, protected area, village forest ये क्रिएट किए थे, तो उनकी बॉर्डर्स डिफाइन कर दी थी ना। Criminal tribe, criminal tribes act के चलते क्या है बोल दिया गया था कि तुम इन क्षेत्र से बाहर नहीं निकल सकते हो। ध्यान आ रहा है कुछ कुछ करण अर्जुन मोड पे जाके, ठीक वैसे यहाँ पे भी कहानी हो रही है क्या कि जब ओपन बॉर्डर्स थी, ठीक है, जब कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी कि भैंस जिधर जिधर जा रही है तो उनके पीछे उनका ट्राइब मतलब जो मालिक है वो भी पीछे पीछे जा रहा है, ठीक है, तो बेफिक्र थे। अब लेकिन उन्होंने बोल दिया कि इस बॉर्डर के आगे मत जाना। अब भैंस को तो क्या पता बेचारी को क्या बॉर्डर होता है, लेकिन उससे रुकना पड़ेगा वहाँ, मतलब एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं। तो पहले ओपन बॉर्डर्स थी, they were free to move in any part, ठीक है, wherever they, they will find the good quality of forage, ठीक है, wherever they will find a good quality of pasture, they will move there. Open border system था। लेकिन with the, uh, coming up of colonial rule and colonial powers, they have imposed some of the restrictions. Borders were being closed, borders को क्लोज कर दिया गया, और जब बॉर्डर्स को क्लोज कर दिया गया तो उसके चलते क्या है, रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज्यादा आ गए, है ना। तो from the late nineteen century the colonial government began imposing various restrictions on their mobility. किसकी? मसाइज की मोबिलिटी पे। मोबिलिटी मतलब मूवमेंट के ऊपर, ठीक है। Like the Maasai, other pastoral group were also forced to live within the confines of special reserves. तो स्पेशल एरिया रिजर्व कर दिया जाता था कि इतने में ही तुम्हारे जानवर और तुम और तुम्हारा परिवार सब इतने एरिया में रहना, इससे बाहर मत निकलना, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, उनके लिए बहुत ज्यादा बॉर्डर्स वगैरह कन्फाइन करके उनको रिजर्व कर दिया जाता था, एक तरह से बंद कर दिया जाता था कुछ ही क्षेत्रों में। The boundaries of these reserves became the limits within which they could move now, ठीक है। तो अब क्या है कि जो बाउंड्रीज थी वो the boundaries of these reserves became the limits within which they could now move, ठीक है। तो अब उनको बोल दिया कि इतने के अंदर ही रहना दोस्त, ठीक है, बाहर नहीं निकलना, बाउंड्री सेट कर दी है सब। They were not allowed to move out with their stock without the special permit. और ऐसे परमिट, परमिट तो बस एक छलावा है कि हम परमिट देंगे तभी बाहर निकलना, और परमिट मिलते ही नहीं थे बेचारों को, ठीक है। तो समझना बहुत अच्छे से, बॉर्डर्स आर क्लोज मतलब यही है कि जब बॉर्डर्स डिफाइन कर दी गई, पैस्टोरलिस्ट कम्युनिटीज को बोल दिया गया कि इतने में ही रहना है, you are not suppose to move out of these regions, तो उससे बड़ी दिक्कतें आई, ठीक है। They were not allowed to move out without, uh, with their, with their stock without special permits, and such permits were not easily available to them. और अगर कोई निकल गया गलती से तो तुम कैसे निकले बाहर, ठीक है। तो those found guilty of disobeying the rules were severely punished. अगर कोई बाहर निकल जाता था तो उसे पकड़ के दबा के पजा दिया जाता था, ठीक है। तो they were being, uh, severely punished. तो ये स्थिति थी, ठीक है। When their borders were being closed, they suffered a lot, their movement was restricted, and if they, uh, go be-, uh, beyond the areas defined for them, they were being severely punished, ठीक है, उन्हें पनिश किया जाता था। समझ में आया? तो other sides of the colonial rule, तो ये तो एक पार्ट हो गया, लेकिन उसके अलावा मतलब हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो यहाँ तो बुरे ही बुरे हैं। तो एक तो उनके मूवमेंट पर रिस्ट्रिक्शन लगा है, साथ ही साथ क्या है कि pastoralist were not allowed to enter the market in white areas, ठीक है, कि उनके जानवरों के लिए तो जगह डिफाइन करी दी, उसी के साथ साथ जानवरों के मालिक के लिए भी जगह डिफाइन कर दी है। एक व्हाइट एरिया होता था, ब्लैक एरिया होता था। अब मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं, तैयार? ठीक है, ऐसे तैयार हो जाओ, ऑन your marks करें। सवाल यह है, ठीक है, आपने सिविक्स में पढ़ा है कि ये जो इस तरह से ऑफिशियल सेग्रीगेशन ऑफ ब्लैक्स और व्हाइट्स की पॉलिसी थी, ठीक है, तो इसे क्या कहा जाता है? अपने मन में जवाब आना चाहिए, कमेंट सेक्शन में बताना। कमेंट सेक्शन में क्या बताओगे मैं बताता हूं। आया, इस सिस्टम को क्या कहते थे जब ब्लैक्स और व्हाइट्स को अलग अलग किया जाता था? पूरे अफ्रीका में ये बीमारी फैली हुई थी, अपार्थाइड सिस्टम, है ना। तो ध्यान है आपको कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन वाले चैप्टर में पढ़ा है, तो वो अपार्थाइड सिस्टम तो था ही यहाँ पे। तो उसके चलते क्या है कि व्हाइट एरियाज, ब्लैक एरिया इस तरह से डिवाइडेड होते थे। तो जो pastoralist कम्युनिटीज थी ना, तो इनके कैटल्स के साथ ये कितना मूव करते वो तो डिफाइन कर ही दिया था, ये हमने देख लिया कि बॉर्डर्स आर क्लोज्ड। साथ ही साथ क्या है कि जो ओनर होते थे उनके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस थे बहुत सारे कि तुम व्हाइट एरिया में नहीं जा सकते हो, ठीक है। ओनर मतलब जो कैटल हर्डर्स होते थे, कैटल्स भी नहीं जाएगी और pastoralist भी नहीं जाएंगे। They were, uh, they were prohibited from participating in any form, uh, form of trade with whites, ठीक है। White settlers and European colonist saw pastoralist as dangerous and savage people with whom all contact had to be minimized, ठीक है। जो यूरोपियंस आए थे, व्हाइट सेटलर्स थे, उन्हें ऐसा लगता था कि ये तो बहुत जंगली लोग हैं, ठीक है, सैवेज हैं, डेंजरस हैं, खतरनाक हैं, जंगली हैं, तो इनके साथ तो किसी तरह का कोई कांटेक्ट नहीं रखना है, ऐसी सोच थी। मतलब अपार्थाइड सिस्टम ही उसी चीज पर बेस्ड था कि ये स्किन कलर ब्लैक है तो ये तो खतरनाक लोग इस टाइप से, ठीक है। तो वो किसी प्रकार का वो नहीं रखना चाहते थे उनके साथ में कनेक्शन, ठीक है। Cutting off all links was however never really possible, लेकिन चाहने से क्या होता है, क्या वो पॉसिबल था? नहीं। क्यों? क्योंकि काम करवाना है, मेहनत का काम करवाना, तब तो आपको उनके ऊपर डिपेंडेंट होना ही पड़ेगा। तो सारे लिंक्स कट ऑफ कर देना was practically not possible, was practically not possible because white colonist had to depend on black labour to bore mines and build roads and towns, ठीक है। क्या कि जो आ, पूरी लिंक्स कट ऑफ करना इसलिए पॉसिबल नहीं था क्योंकि आपको डिपेंडेंट तो उनके ऊपर ही होना पड़ेगा, कि इनके ऊपर, ब्लैक्स के ऊपर। अगर व्हाइट्स को क्या करना है, रोड बनवाना है, टाउन्स में डेवलपमेंट करना है, ठीक है, माइंस में से खदानों में काम करवाना है, तो खुद तो जाएंगे नहीं, ठीक है, तो उनको उनके ऊपर डिपेंडेंट होना तो पड़ता ही था, ठीक है। तो अब उसका इंपैक्ट क्या अल्टीमेटली, जैसे अगर आप देखोगे तो restrictions under colonial rule did not entirely stop their trading activities. तो कहीं ना कहीं ट्रेडिंग एक्टिविटीज पे जो रिस्ट्रिक्शन थे तो पूरी तरह से खत्म नहीं हुई, इंटरेक्शन ब्लैक्स और व्हाइट्स का होता ही था, but they were not subjected to various restrictions, लेकिन बहुत सारी बंदिशों में उनको जीवन अपना बिताना पड़ रहा था। तो ना दिखने वाली बेड़ियां उनके हाथ, पैर, गले, ठीक है, पेट में सब जगह कस दी गई थी। किसके? जो लोकल pastoralist कम्युनिटीज थी। क्लियर हुआ? तो बॉर्डर्स वर क्लोज्ड का ये मैंने आपको दूसरा साइड भी दिखा दिया। अब क्या हो रहा है कि ये आपने सब कुछ देख लिया कि उन्होंने क्या चेंज लेके आए, कि उन्होंने कॉलोनियल पावर में जो लोग आए उन्होंने क्या क्या चेंज लेके आए, तो उन्होंने, अ, एरियाज को रिजर्व कर दिया, उन्होंने एक तरह से आप देखेंगे एग्रीकल्चरल लैंड में कन्वर्ट करना चालू कर दिया, कंट्रीज को डिवाइड कर दिया, ठीक है। उसी के साथ साथ में बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस ऐसे लगा दिए कि वो कहाँ मूव कर सकते हैं, कहाँ नहीं मूव कर सकते हैं। They were being forbidden to trade और to move freely in the areas of white communities, borders were being closed, उतना सब कुछ देख लिया। तो ये तो कॉलोनियल पावर ने स्थिति बिगाड़ के रखी थी, लेकिन कभी-कभी प्रकृति भी परीक्षा लेती है। तो व्हेन पैस्चर्स ड्राई, अब ये टॉपिक समझो क्या है कि जैसे अगर मान लो किसी साल बारिश नहीं हुई, एक तो वैसे ही ड्राई रीजन है, तो सूखे वाली स्थिति हो जाएगी, ड्रॉट, और ड्रॉट में क्या होगा, पैस्चर्स आर ड्राई, मतलब कि जो पैस्चर लैंड रहती है जहां पे ग्रेजिंग की जाती है, तो ग्रेजिंग अब हो नहीं पाएगी क्योंकि क्या खिलाओगे, मिट्टी, ठीक है, मिट्टी तो खाएंगे नहीं। तो इस तरह से व्हेन पैस्चर्स आर ड्राई में आपको ये चीज समझना होगी कि अब सब कुछ सूखा है, अब कुछ है नहीं खाने पीने के लिए उनके पास में, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में पहले क्या होता था पता है कि cattles are likely to starve unless they can be move to areas where forage is available. तो अगर एक क्षेत्र में सूखा पड़ गया है तो ये नोमैडिक कम्युनिटीज हैं, ये दूसरे क्षेत्र में चले जाती थी। तो cattles are likely to starve unless they move where the, uh, move to the area where forage is easily available. लेकिन अब क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है कि समझना, पूरी कहानी अच्छे से समझना, ठीक है। तो that is why the traditionally pastoralist are nomadic. इसीलिए ट्रेडिशनली जो pastoralist होते हैं वो नोमैडिक होते हैं, क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि अगर एक जगह पे हमारे जानवरों के लिए खाना समाप्त हो जाता है तो हम नई जगह चले जाएंगे, ठीक है। एक जगह पे हमारे जानवरों के लिए अगर खाना समाप्त हो रहा है तो हम नई जगह चल पड़ेंगे, ठीक है। इसीलिए they were traditionally nomadic, those who move from place to place, ठीक है। This nomadism allow them to survive bad times and avoid crisis. तो अगर बुरी स्थिति आती है, ऐसी सिचुएशन, स्थिति डेवलप होती है, ऐसी सिचुएशन डेवलप होता है कि व्हेन पैस्चर्स विल ड्राई, तो they will automatically move, they are nomadic by nature, ठीक है। लेकिन but things change during the colonial period. Colonial period में क्या होता है कि उनका मूवमेंट ही रोक दिया। अगर वहां पे सूखा पड़ गया तो उनके पास में दूसरी जगह चले जाने का ऑप्शन ही नहीं रहता था। They were not having the option to move freely because their borders were being closed. तो आपके मन में सवाल आएगा फिर क्या हुआ सर, ठीक है, कि अब तो इनका मूवमेंट भी नहीं हो सकता, फिर क्या होना था, बड़ी समस्याएं आई। तो कॉलोनियल पीरियड में the Masais were bound down to fixed area confined within a reserve and prohibited from moving in search of pasture. तो they were not allowed to move from here and there, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, they were bound down to specific place की यहीं जो है जितना खाना उतने में खिला लो, नहीं तो कैटल्स कम कर दो अपनी, ठीक है। और उसका इंपैक्ट यही होता था कि there were, uh, they were cut off from the best grazing lands and forced to live within a semi-arid tract prone to frequent droughts. तो बराबर वहां पे क्या होते थे, सूखा पड़ता रहता था, फ्रीक्वेंट ड्रॉट्स आती थी, बेस्ट ग्रेजिंग लैंड पे वो जा नहीं सकते थे क्योंकि वहां पे तो व्हाइट्स बैठ गए, सेटलर्स आ गए, ठीक है। तो since they could not shift their cattle to places where pasture were available, large number of Masai cattle died of starvation. तो बहुत सारे पशु जो थे, अब खाने की चीजें नहीं है तो बहुत सारे पशु क्या है भूख के कारण ही मरने लगे, क्योंकि सूखा था ना, ड्रॉट पड़ गई तो क्या खिलाओगे, मिट्टी तो खाएँगे नहीं, वही वाली बात है, ठीक है। And diseases in the years of drought, ठीक है। तो यहाँ पे एक डेटा बताया गया है कि एक इंक्वायरी सजेस्ट करती है 1930 showed that the Masai Kenya, ठीक है, मसाई कीनिया जो है तो पोजेस्ड 720,000 कैटल्स, सात लाख बीस हजार कैटल्स, आठ लाख बीस हजार शिप, एक लाख इकहत्तर हजार डोंकीज, इतनी कैटल्स थी मसाई कीनिया में। कब? 1930s में। और दो साल फिर ड्रॉट आती है कब? 1933-34 में। तो क्या होता है, in just 2 years of severe drought over half the cattles in Masai reserve died, ठीक है। तो आधे से ज्यादा कैटल जो है मसाई रिजर्व में मृत्यु के घाट चलेगी। समझ में आ रहा है? कारण, कारण यही था कि now they were not allowed to move freely, ठीक है। बेस्ट ग्रेजिंग एरियाज जो थे उस, उससे उन्हें कट ऑफ कर दिया गया था। And in the time of crisis, ठीक है, जब सूखा पड़ रहा है तो समस्या उनके सिर पर पड़ रही थी। समझ में आया? तो when pastures, when pastures dry, इस टॉपिक का एसेंस समझ में आया ना कि कॉलोनियल रूल में जो उन्होंने अत्याचार मचाए उसका तो दुष्प्रभाव था ही था, लेकिन अगर प्रकृति किसी समय उनका साथ नहीं देती थी तो they, they were the worst hit section of the society, ठीक है। समझ में आया? अब ये जो टॉपिक है आपका अगला, ये वाला टॉपिक और एक इंटरेस्टिंग, uh, इनसाइट देता है आपको, not all were equally affected. क्या कहना चाहते हैं not all were equally affected के द्वारा? Not all were equally affected के द्वारा यहाँ पे क्या, क्या कहा जा रहा है, देखो समझना अच्छे से, कि मसाई कम्युनिटी जो थी उस पूरी मसाई कम्युनिटी में इतने सारे चेंजेस, मसाई कम्युनिटी या फिर पूरे अफ्रीका में जो pastoralist ग्रुप्स थे, अब उसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है कि उसमें आपको देखने को मिल रहा है कि कॉलोनियल टाइम पीरियड में सबने किसी ना किसी तरह से सफर किया है, सबने किसी ना किसी तरह से सफर किया, ये हमने देखा। फाइन। अब अगर हम एक कदम और आगे बढ़े, एक कदम और आगे बढ़े तो टॉपिक क्या कह रहा है? टॉपिक ये कह रहा है कि not all were equally affected, मतलब कि सारे लोग सफर कर रहे थे लेकिन हर इंसान समान मात्रा में सफर नहीं कर रहा था, ठीक है। क्यों? क्योंकि कुछ लोग वेल ऑफ सिचुएशन में भी थे और कुछ लोग वर्स्ट अफेक्टेड सेक्शन में भी थे। कुछ लोग वेल ऑफ कैसे हो गए सर? पॉइंट ये आता है यहाँ पे। तो ये एसेंस है कि not all were equally affected. मैं एक्सप्लेन करता हूं कैसे। तो in the pre colonial times Masai society was divided into two social categories, ठीक है। प्री कॉलोनियल टाइम में मतलब थोड़ा सा ऐसा बोलते हैं ना कि क्या फ्लैशबैक में जाके कहानी को समझो, ये बता रहे हैं कि मसाई सोसाइटी में उनकी जो सोसाइटी है आज भी जैसे जो मसाई ट्राइब्स है, तो आपको क्या देखने को मिल रहा है? आपको देखने को मिल रहा है कि पूरी सोसाइटी दो कैटेगरीज में डिवाइडेड है, ठीक है। इसमें विमेन इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है। विमेन आर बीइंग, मतलब ऐसा बोल सकते हैं कि पेट्रियार्कल सोसाइटी, तो विमेन को एक, एक तरफ, साइडलाइन कर दिया, दे आर बीइंग एक्सक्लूडेड, ठीक है, उस टाइप से। तो क्या होता था कि कुछ एल्डर्स होते थे, ठीक है, तो चचा, ठीक है, तो अब एल्डर्स मतलब क्या, बुजुर्ग लोग हो गए इस टाइप से। एल्डर्स कौन होते थे? तो the elders form the ruling group and Met in periodic councils to decide the affair of the community and settle disputes. तो इस तरह से जो प्रणाम करो अंकल को, ठीक है, तो जो बड़े बुजुर्ग रहते थे वो एल्डर्स की कम्युनिटी, एल्डर्स की कैटेगरी होती थी। उनका काम ये होता था कि वो मीटिंग जब होती थी, ठीक है, तो मीटिंग्स वगैरह में मिलते थे पीरियोडिक काउंसिल्स में, और कैसे कम्युनिटी को आगे बढ़ाना है, कम्युनिटी में कोई डिस्प्यूट तो नहीं है, अलग अलग कम्युनिटी के जो कबीले रहते थे तो उनमें आ, वो काम करते थे, मतलब बड़े बुजुर्ग वाला काम करते थे। और फिर क्या हो गया, वॉरियर्स दूसरी कैटेगरी थी, ठीक है, तो ब्राउन मुंडे जो वॉरियर्स थे, तो वॉरियर्स की क्या है, दूसरी कम्युनिटी होती थी। वॉरियर्स की कम्युनिटी जो कहती थी वो क्या कहती थी कि warriors consisted of younger people mainly responsible for the protection of the tribe, ठीक है। तो वॉरियर्स वाली जो सेक्शन रहेगा तो इसमें क्या है, अधिकतर जो यंग पीपल थे, ठीक है, the warriors consisted consisted of younger people mainly responsible for the protection of tribe. तो पूरा का पूरा जो ट्राइब था, अब जो बुजुर्ग चाचा है वो तो थोड़ी ना लड़ने जाएंगे अगर कोई खतरा आएगा तो, तो लड़ने की बारी आएगी तो आपको हष्ट पुष्ट मुंडे टाइप के लड़के चाहिए रहेंगे, तो वो वॉरियर की कैटेगरी में आते थे सारे यंग लोग, ठीक है। They defend the community and organise cattle raids. अब पॉइंट ये आएगा, आप बोलोगे रेड भी आ गई सर यहाँ पे, मान ही नहीं रहे। यहाँ पे रेड का मतलब ऐसी वाली रेड नहीं थी, यहाँ पे कैटल रेड से तात्पर्य क्या है वो मैं आपको समझाता हूं। इतना समझ में आया ना आपको क्या, कि कॉलोनियल टाइम पीरियड में मसाई सोसाइटी जो है वो दो सेक्शन में डिवाइडेड थी, एल्डर्स के सेक्शन में। क्वेश्चन ऐसा बन सकता है एग्जाम में क्या कि how the society was, how the Maasai society was divided during the colonial period, ठीक है, who were elders, who were the warriors, इस तरह से बताओ। तो आपको ध्यान रखना होगा कि एल्डर्स बड़े बुजुर्ग हो गए, वॉरियर्स सारे यंग लोग हो गए। यंग लोगों की जिम्मेदारी क्या होती थी कि वो कम्युनिटी को डिफेंड करते थे और ऑर्गेनाइज करते थे कैटल रेड्स को। अब रेड्स क्या है, ठीक है, रेड पड़ी है उस टाइप से, देखो तो रेड पड़ी है यहाँ पे क्या चीज है, तो the concept of cattle raid under Maasai land, समझना, मसाई लैंड जो थी मतलब मसाई कम्युनिटी जो थी, तो उनके अंदर में कैटल रेड का कॉन्सेप्ट है, आज भी चलता है। क्यों? क्योंकि जैसे अगर आप देखोगे तो हमारे कल्चर का एक वर्ड है क्या कि गोधन। गोधन मतलब, गोधन मतलब कि आपके पास जो कैटल्स है वही आपका वेल्थ है। एक समय पे आदमी के पास में पैसे के नाम पे क्या होता था, पैसे के नाम पे यही होता था ना कि मेरे पास एक हजार गायें हैं, मेरे पास दो हजार बैल हैं, या फिर मेरे पास चार हाथी हैं, दस घोड़े हैं, उस टाइप से। तो आपकी जो कैटल होती है वही आपका वेल्थ होता था, ठीक है। एक समय पे कैटल ही आपका वेल्थ होता था। अब ये क्योंकि आपको क्या देखने को मिल रहा है कि पैस्टोरलिस्ट कम्युनिटीज हैं, ट्राइबल कम्युनिटीज हैं, तो they they are continuing that legacy, ठीक है, कि वेल्थ हमारी कैटल से हमारी वेल्थ है, तो कैटल से हमारी वेल्थ है, तो उसके चलते क्या होता है कि अब वेल्थ पे तो चोरी भी होती है, लोग एक दूसरे की वेल्थ के लिए तो लड़ते हैं। देखो history is really a wonderful subject. कैसे, मैं आपको एक चीज समझाता हूं, मैं बोल रहा हूं ना पैटर्न पैटर्न में मूव करती है तो उसका पैटर्न पकड़ो। यहाँ पे फिर क्या हो रहा है कि आज भी आप देखोगे ना तो आज भी इंसान कर वही चीज रहा है, बस करने के तरीके बदल गए। आज के समय में वेल्थ क्या है, आज के समय में वेल्थ टेरिटरी है, आज के समय में वेल्थ पावर है, हथियार है, ये सारी चीजें हैं। तो आज भी इंसान क्या करता है, वही टेरिटरी के ऊपर कब्जा करता है, तभी रशिया ने यूक्रेन पे हमला किया है। और उस समय पे जैसे अगर आप देखोगे ट्राइबल कल्चर्स में, पेस्टोरलिस्ट कल्चर में, क्योंकि वेल्थ वो कैटल्स है, तो इसीलिए ये एक कबीला दूसरे कबीले की कैटल्स पे हमला करता था, मारते नहीं थे, कब्जे में लेने के लिए। तो अब रशिया भी यूक्रेन पे हमला करते हैं कि वहां की जमीन पे क्या जेसीबी चलवा के सब खुदाई करवा देंगे, वो टेरिटरी उनके अंडर में आ जाएगी, वो पावर पोजीशन दिखा पाएंगे। समझ में आ रहा है ना? मतलब काफी बच्चे कनेक्ट कर पाएंगे मेरी बात को, जिन्हें नहीं कनेक्ट कर पाए तो ऐसे टप्पा खा के बाउंसर निकल जाने दो। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, वो एनालिटिकल पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब जैसे अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो the concept of cattle raids under Masai land, Masai land में क्या कॉन्सेप्ट था कैटल रेड का? तो raiding was an important in a society where cattle was wealth. वहां पे वेल्थ ही उनका धन ही उनका गोधन था, तो रेडिंग एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता था, जहां पे क्या होता था कि it is through the raids that the power of different pastoral groups was asserted, ठीक है। रेडिंग के थ्रू डिफरेंट पेस्टोरल ग्रुप्स की पावर को असर्ट किया जाता था। रेड मारेंगे, ठीक है, रेड पड़ी है इस टाइप से नहीं, मतलब एक हमला करेंगे दूसरी कम्युनिटी के जो कैटल से अपने अंडर में ले लेते थे इस टाइप से, ठीक है। Young men came to be recognized as members of warrior class when they proved their manliness by raiding the cattle of other pastoral groups and participating in war. आज मेन स्ट्रीम सोसाइटी में आपको क्या देखने को मिलता है कि कोई भी यंग मैन कब दिखाएगा कि उसके पास पैसा हो, वो यंग मैन तब दिखेगा जब वो अपने परिवार की जिम्मेदारी संभाल पा रहा हो। वो यंग मैन अपनी मैनलीनेस को कैसे शो करेगा कि वो एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, तो मतलब वो यंग मैन की वो क्वालिटी होगी। तो वैसे ही यहाँ पे यंग मैन में कॉम्पिटिशन ऐसा चलता था कि कैटल रेड्स होंगी, कैटल रेड्स में कौन कितने ज्यादा बहादुरी से लड़ के दिखाएगा, कितनी ज्यादा कैटल्स लेके आ पाएगा, ठीक है। मतलब यही तैयार वैयार करके खड़े करे गया उनको, देखो यहाँ पे, ठीक है। ये उनके पास में बड़ी सी शॉर्ट जैसी होती थी पांच फीट की, और वो एक पूरा रिचुअल होता था जिसके थ्रू क्या है वो बच्चों से वॉरियर की कैटेगरी में जाते थे, उनको दिन भर डांस करना पड़ता था, ये मतलब पार्ट है उसका, ठीक है। इस तरह से वो वॉरियर कैटेगरी में बनते थे। They however were subject to the authority of elders, और लेकिन है दमदार लोग, लेकिन उनको बात किसकी मानना पड़ती थी? एल्डर्स की। क्यों? क्योंकि एल्डर्स बोलते थे अरे बच्चे तुम बच्चे हो, हमारा एक्सपीरियंस लो, क्योंकि हम भी मतलब कभी सास भी कभी बहू थी उस टाइप से कि कभी हम भी वॉरियर रहे होंगे तो हमारा एक्सपीरियंस तुम्हारे काम में आएगा। तो वही बड़े बुजुर्ग वाला रिश्ता जो है चल रहा था इनकी सोसाइटी में भी। वॉरियर्स और वॉरियर्स के साथ साथ में क्या, एल्डर्स। क्लियर हो गया? वॉरियर्स और वॉरियर्स के साथ साथ में एल्डर्स, ये कैटेगरी मतलब these were the two categories in the Masai land या फिर Masai society was divided into these two categories. Clear है? uh, तो colonial rule and its influence, अब ये उनका समाज था, उनकी स्थिति थी, मतलब उनका स्ट्रक्चर ऐसा था, ठीक है। अब उस स्ट्रक्चर पे कॉलोनियल रूल का क्या प्रभाव पड़ा, colonial rule and its influence, वो चीज समझेंगे देखो हम। तो यहाँ पे क्या बताया गया है, to administer the affair of Masai, the British introduced a series of measures that had important implication. अब मसाई कम्युनिटी अपने हिसाब से अपना जीवन यापन कर रही थी बढ़िया, लेकिन इन सारी चीजों को कंट्रोल करने के लिए, इन सारी चीजों को एडमिनिस्टर करने के लिए क्या होता है कि British introduced series of measures, Britishers ने मल्टीपल मेजर्स लिए, मल्टीपल स्टेप्स लिए, जिससे कहीं ना कहीं इनका ये जो सिस्टम था, इंडिजीनियस सिस्टम था, उनकी सोसाइटी जिस तरह से थी, जो स्ट्रक्चर में वो बटे हुए थे, उस पर वो कहीं ना कहीं हैम्पर होगा। तो ब्रिटिशर्स ने ऐसे क्या मेजर इंट्रोड्यूस किए, देखो, they appointed chiefs of different sub groups of Maasai. अब मसाई कम्युनिटी है, उसमें अलग अलग सब ग्रुप्स रहते थे और ये सब ग्रुप्स आपस में लड़ते थे। तो पूरे मसाई कम्युनिटी में क्या हो रहा समझना अच्छे से, वो पूरे मसाई कम्युनिटी के जो सब ग्रुप्स थे ना, तो इन सब ग्रुप्स के ऊपर एक एक चीफ अपॉइंट कर दिया गया। चीफ कैसे अपॉइंट कर दिए गए? चीफ ऐसे अपॉइंट कर दिए गए कि पहले एल्डर्स होते थे और एल्डर्स और वॉरियर्स के बीच में वो सारा समाज संभाल लेते थे अपना। लेकिन अब क्या होगा कि अगर ये पूरा मसाई लैंड है, इस मसाई लैंड में अगर छोटे छोटे कबीले ये हैं, तो इन सारे कबीलों पे क्या होगा, एक गवर्नमेंट ऑफिसर टाइप से अपॉइंट कर दिया जाएगा। किसके द्वारा? ब्रिटिशर्स के द्वारा एक गवर्नमेंट ऑफिसर के जैसा इंसान अपॉइंट कर दिया जाएगा। और ये होता इन्हीं का एक आदमी था, ठीक है, ये इन्हीं पैस्टोरलिस्ट ग्रुप का एक आदमी होता था जो कि हम क्या कह सकते हैं, थोड़ा सा चमचा टाइप से होता था, किसका? ब्रिटिशर्स का, ठीक है, जो कि थोड़ा सा ब्रिटिशर्स के चमचा टाइप से होता था। तो इन्हीं में से एक इंसान होगा जिसे अपॉइंट कर दिया जाएगा। यहां तक समझ में आया, ठीक है। अब आगे बढ़े तो the British imposed various restrictions on raiding and warfare. और चीफ अपॉइंट कर दिया, और चीफ अपॉइंट करने के बाद में रूल्स रेगुलेशन लगा दिए कि नहीं, रेडिंग में तुम इस तरह से ये काम नहीं करोगे, ठीक है, वॉरफेयर में तुम इस तरह का काम नहीं करोगे। इनफैक्ट जो मैंने यहाँ फोटोग्राफ लगी थी जिसमें देखना गन वन है, तो आज भी पता है ये ये कल्चरल कंटिन्यूटी आपको देखने को मिलेगी। आज भी कैटल रेड्स होती है और वहां पे जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं तो वो प्रोटेक्शन करते हैं। समय बदल गया, हथियार बदल गए, तो आज गन लेके प्रोटेक्शन करते हैं कि कोई हमारी गाय चुरा के ना ले जाए, उस टाइप से, ठीक है। तो मैं क्या बता रहा था आपको, हाँ, कि the British impose various restrictions on raiding and warfare, कि ये जो तुम्हारा ये जो तरीका है ना हल्ला बोल वाला, उनको ऐसा लगता था बड़ा अजीब सा तरीका है कि गाय भैंस के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने बहुत सारे चेंजेस लाए। किसने? ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन जो था उसने बहुत सारे चेंजेस इंट्रोड्यूस किए, जिसमें से चीफ अपॉइंट कर दिए, रिस्ट्रिक्शंस लगाना चालू कर दिए, और अल्टीमेटली इसका इंपैक्ट क्या हुआ कि अब सारी चीजें कंट्रोल कौन कर रहा है, अब सारी चीजें कंट्रोल करने वाले हो गए ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर्स, ठीक है, chiefs appointed by the British administration, ठीक है। तो ये सारी ये सारी चीजें कंट्रोल कर रहे हैं। तो पहले जिनके पास पावर थी, मतलब पावर इज लाइक सीसॉ, पहले एल्डर्स के पास पावर थी, लेकिन अब जब पावर बढ़ रही है किसकी, चीफ्स की, तो ऑटोमेटिकली एल्डर्स की पावर कम होगी कि नहीं, है ना। तो वही चीज यहां पे हुई है कि the traditional authority of both elders and warriors was adversely affected. समझ में आया? तो what was the impact of the different steps taken by the British administration to control the affairs of Maasai community, ठीक है। वो सारे स्टेप्स जो लिए गए कि चीफ अपॉइंट करना, रिस्ट्रिक्शंस लगाना, उसका प्रभाव ये पड़ा कि जो एल्डर्स और वॉरियर्स थे ना, उनकी स्थिति कमजोर हो गई, उनकी पोजीशन कमजोर हो गई, ठीक है, उनकी पोजीशन कमजोर हो गई। यहां तक चीजें क्लियर है, एकदम क्लियर है, फाइन। तो हमने देख लिया मसाई सोसाइटी किस तरह से थी, क्या ये वो सारी चीजें, ब्रिटिशर्स ने क्या बदलाव लाए, उन्होंने चीफ वगैरह अपॉइंट कर दिया, तो उसके चलते जो सोसाइटी थी एल्डर्स और वॉरियर्स की, उनकी अब अथॉरिटी कम होने लगी, ठीक है। अब आप बोल सकते हैं कि सर हमने कहीं कुछ चालू किया था कि हमारा टॉपिक था एक not all were equally affected, तो वो टॉपिक कहां गया, वो टॉपिक अब वापस लाते हैं हम पकड़ के, ठीक है। तो not all were equally affected से क्या कहना चाह रहे हैं वो देखो कि जब इतना सब कुछ उठापटक हुआ, जो उनका सामाजिक सामाजिक संरचना जो थी ना, किसकी, मतलब जो उनका सोशल, सामाजिक संरचना क्या होती है, ठीक है, जो उनका सोशल स्ट्रक्चर था, तो जो उनका सोशल स्ट्रक्चर था मतलब किसका, मसाइस का, तो उसमें क्या चेंज आया आपने देख लिया कि एल्डर्स और वॉरियर्स की जो पोजीशन है वो डेटोरिएट होते जा रही है, उनकी अथॉरिटी कम होते जा रही है क्योंकि चीफ्स आ गई हैं सारी चीजें। तो उसका इंपैक्ट क्या होगा देखो, तो the chiefs appointed by the colonial government often accumulated wealth over time, ठीक है, तो जो चीफ अपॉइंट किए गए किसके द्वारा, ब्रिटिशर्स के द्वारा, तो वो धीरे धीरे वेल्थ एक्वायर करते चले गए। चीफ्स वर लाइक पैसा ही पैसा होगा बाबू भैया, क्यों? क्योंकि उनको सैलरी मिल रही है, उनके पास अथॉरिटी है, पावर आ गई थोड़ी सी चीफ्स के पास में, ठीक है। तो not all were equally affected, समझ में आ रहा है ना। तो उन्हीं के सेक्शन में जो इंसान चीफ बन गया उसकी फैमिली, ठीक है, उसके मतलब क्या देखने को मिल रहा है, उसके रिश्तेदार, उसके आ, उसकी वाइफ की फैमिली वाले जो रिश्तेदार हो गए वो सब तो मजे में होंगे, क्यों? क्योंकि उनके उनके ऊपर हाथ है किसका, ब्रिटिश गवर्नमेंट का, ऐसा। तो the chief appointed by the colonial government often accumulated wealth over time. They had a regular income with which they could buy animal goods and land. तो अब चाहे सूखा पड़ रहा हो चाहे कुछ भी, उनके पास में एक रेगुलर इनकम है, अगर समस्या आ रही है तो उस पैसे से का इस्तेमाल कर सकते हैं वो अपने जीवन यापन के लिए, ठीक है। They lent money to poor neighbours who needed cash to pay tax, ठीक है। तो वो फिर क्या है, क्योंकि जेब में पैसा है तो जेब भारी हो रही है, तो अगर किसी को जरूरत पड़ती थी उसको दे देते थे, इंटरेस्ट कमा लेते थे। Many of them many of them began living in towns and became involve in trade. बहुत सारे लोग क्या शहरों में रहना चालू कर देते हैं, ट्रेड में इन्वॉल्व थे बहुत सारे लोग, ठीक है, ट्रेड व्रेड करने लगे, उन्होंने बोला कि अब गांव छोड़ के अपन शहर चलते हैं, ठीक है, अब समय आ गया बिजनेस बड़ा करने का, उस टाइप से। तो their wives and children stayed back in villages to look after the animals. उनकी जो धर्मपत्नियां होती थी, उनके जो बच्चे होते थे, तो उनको बोलते थे तुम गांव में रहो, संभालो, अपने कैटल्स का ध्यान रखो, पैसे की कमी पड़ेगी तो बोल देना, पैसे ही पैसा है अपने पास, ठीक है, उस टाइप से। These chiefs managed to survive the devastation of war and drought. अगर कैटल रेड हो भी रहे तो बोलते ले जा, हम तो और खरीद लेंगे, ठीक है। ड्रॉट्स वगैरह भी आती तो उनको दिक्कत नहीं होती थी, क्यों? क्योंकि कैटल्स अगर खत्म भी हो गए तो वो पैसे से और कैटल्स खरीद लेते थे, ठीक है। They had both pastoral and non pastoral income, ठीक है, तो मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम थी यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक फाइनेंस लेसन सीखते जाओ कि हमेशा जब भी आप जीवन में आगे बढ़ोगे, आ, काम करोगे, पैसा कमाओगे, ठीक है, my best विशेष की खूब पैसा कमाओ, एक पर्पस के साथ जीवन जीना बस, ठीक है। तो आपकी इनकम मल्टीपल होना चाहिए। अब इनकी इनकम मल्टीपल थी कि पेस्टोरल इनकम भी है, जानवरों से भी कमा रहे हैं, नॉन पेस्टोरल भी, क्योंकि चीफ बन के बैठे हैं वो, कॉलोनियल गवर्नमेंट उनको सैलरी दे रही है। तो क्या हो रहा है, and could buy animals when their stock was depleted. तो जब उनके पास इनकम मल्टीपल है तो वो अपने, जब उनके एनिमल्स वगैरह का स्टॉक डिक्लाइन होता था तो और खरीद भी लेते थे, समझ में आया, और खरीद भी रहते थे। तो ये स्थिति थी, ये किसकी स्थिति थी, ये स्थिति थी not all were equally affected में चीफ्स वगैरह की। लेकिन at the same time, at the same time आप क्या देख रहे हो, life of the poor pastoralist. तो जो चीफ नहीं है, जो सिंपल pastoralist है, तो उनका जीवन तो बड़ा खराब था, मैं गरीब हूं, ठीक है, और उनके ऊपर बहुत सारी समस्याएं। क्यों बहुत सारी समस्याएं? क्योंकि they didn't have any extra non pastoral income as the chief's head. Not all were equally affected. आप कनेक्ट कर पा रहे हो ना? तो पुअर pastoralist की क्या स्थिति थी? They did not have any resource to tide over bad times. जब बुरा समय आता तो उनके पास में कुछ ऐसे रिसोर्सेज नहीं थे। In the times of war and famine they lost nearly everything. War होती है या फिर फेमाइन आती तो वो हर चीज एक तरह से खोई जाती थी, उनकी तो खत्म ही हो जाती थी। They had to look, they had to go looking for work in towns, ठीक है, उन्हें काम की तलाश में बाहर जाना पड़ता था बार बार, ठीक है, क्यों? क्योंकि पेस्टोरल इनकम कुछ बची नहीं थी ना। Some eked out a living as charcoal burners, other did odd jobs. तो चारकोल बर्नर्स कोयले के भट्टों में काम कर रहे हैं, इस तरह से काम करना पड़ता था बेचारों को, ठीक है। The lucky could get more regular work in road और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, और उनमें से भी कोई अगर लकी है तो उसको क्या मिल जाता था कि कंस्ट्रक्शन वर्क में एक रेगुलर काम मिल गया, क्योंकि लोगों को तो काम भी नहीं मिलता था उस टाइप से, ठीक है। तो the life of the poor pastoralist was worst, तो not all were equally affected, ठीक है। तो कॉलोनियल पीरियड में कुछ लोगों को फायदा भी हुआ, कुछ लोगों ने बहुत बुरी तरह से सफर भी किया, ठीक है, कुछ लोगों ने बहुत बुरी तरह से सफर भी किया। तो मैं आई होप, आई होप कि आप कनेक्ट कर पा रहे हो, ठीक है, सारी चीजों को। तो कंक्लूजन अगर निकाला जाए तो the social change in Maasai society occurred at two levels. तो ये जो पूरा आपको बदलाव देखने को मिल रहा है कि कॉलोनियल टाइम पीरियड में और कॉलोनियल टाइम पीरियड के साथ साथ में जो कह सकते हैं चेंजेस ब्रिटिशर्स ने इंट्रोड्यूस किए, जो ड्रॉट वगैरह भी आ जाती थी, तो उस पूरे कॉन्टेक्स्ट में, उस पूरे कॉन्टेक्स्ट में अगर pastoralist कम्युनिटीज के ऊपर कोई प्रभाव पड़ा है तो वो क्या पड़ा है? पहला तो ये कि the traditional difference based on age between the elders and the warriors was disturbed. क्यों? कि अब एल्डर्स और वॉरियर्स की चल नहीं रही थी। वॉरियर्स बेचारे वॉरियर तो कम बनते थे, शहर में जाके काम ढूंढते थे कि पेट पाल पाए, और वॉरियर के पीछे पीछे उनके एल्डर्स भी आते थे कि मैं भी कुछ काम करूं तब घर चलेगा। अब पहले जैसी बात नहीं रह गई है, क्यों? क्योंकि पूरा सिस्टम ही खत्म हो रहा है, ठीक है। तो जो ट्रेडिशनल डिफरेंस था ना based on the age between the elders and warriors, वो डिस्टर्ब हो गया था, क्योंकि आदमी को रोटी की पड़ी थी। अब रोटी की पड़ी थी तो वो अपना ये एल्डर और वॉरियर वाला जो सिस्टम था वो सब भूल गए, ठीक है। Though it did not break down entirely, तो डिस्टर्ब हुआ लेकिन खत्म नहीं हुआ। मतलब वही है कि सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं। तो उनका कल्चर जो पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ, लेकिन no doubt it it got hampered. जैसे आप देखोगे तो इंडिया में हमारा कल्चर आज भी है, बचा कर रखा है, लेकिन ब्रिटिशर्स आए तो उन्होंने मटमेला तो करके चले गए, है कि नहीं? वो चीज रहती है यहाँ पे। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं अगर तो new distinction between the wealthy and the poor pastoralist developed. और दूसरा जो चेंज आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, तो जो सामाजिक स्तर पे सोशल चेंज जो मसाई सोसाइटी में आया इस पूरे पूरे एपिसोड में, तो उसमें दूसरा चेंज ये था कि अब मसाई कम्युनिटी डिवाइड हो गई थी। कैसे? वेल्दी और पुअर pastoralist में। जो हेड थे, जो चीफ थे, वो वेल्दी pastoralist थे, और कुछ लोग जो सफर कर रहे थे, जो पीड़ा सह रहे थे, वो पुअर pastoralist में। आपको एक क्लियर कट डिस्टिंक्शन देखने को मिल जाएगा, इनकम इनइक्वालिटी देखने को मिल जाएगी। क्लियर है? तो This was the whole story, this was the whole story, this part is also important, समझ के चलना, ठीक है। ये पूरी स्टोरी आपने पेस्टोरलिज्म इन अफ्रीका की देख ली कि क्या पेस्टोरलिज्म अफ्रीका में था, किस तरह से जीवन यापन होता था, ठीक है, किस तरह से जीवन यापन होता था, कॉलोनियल टाइम पीरियड में उन्होंने क्या-क्या सफर किया, ठीक है, बुरे वक्त में क्या स्थिति होती थी, आ, कुछ लोगों को फायदा था, कुछ लोगों को नुकसान था, तो वो सब कुछ हमने कवर कर लिया, वो सब कुछ हमने कवर कर लिया। अब अगर हम कंक्लूजन निकालें ना इस पूरे चैप्टर का, तो pastoral communities are affected in variety of different way, uh, affected in a variety of different ways by changes in the modern world. तो pastoralism in the modern world पढ़ रहे हैं ना, तो ये मॉडर्न वर्ल्ड जैसे जैसे मॉडर्न होता चले गया ना, तो कहीं ना कहीं जो पेस्टोरल कम्युनिटीज हैं उन्होंने अलग-अलग स्तर पर अलग-अलग तरीके से बहुत कुछ सफर किया है, बहुत कुछ, अ, खोया है, बहुत कुछ गवाया है, ठीक है। The new laws and new borders affected the pattern of their movement. अब इसको इन जनरल समझना, मतलब एक कंक्लूजन टाइप से पूरा चैप्टर जो आपने पढ़ा ना पेस्टोरलिज्म का, उसके कंटेक्स्ट में कि नई, नए लॉज, नई बॉर्डर्स ने उन्होंने उनके मूवमेंट के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए है कि नहीं, ठीक है। With increasing restrictions on their mobility, pastoralist find it difficult to move in search of pastures. अब उनकी मूवमेंट के ऊपर जब इतने रिस्ट्रिक्शंस लगे तो now they could not easily move from one place to another, ठीक है। अब उनको क्या करना पड़ता था, पैस्चर, अच्छी पैस्चर, अच्छी क्वालिटी ऑफ पैस्चर के लिए बहुत ज्यादा क्या करना पड़ता था, फाइट मारना पड़ती थी। As pasture lands disappear, grazing became a problem while pasture that remained deteriorated through continuous overgrazing, ठीक है। तो पैस्चर लैंड डिसअपियर हो रही तो ग्रेजिंग एक बड़ी समस्या बन गई, जितनी जमीन बची थी उस पर ही ग्रेज करवाते रहते थे, तो क्वालिटी ऑफ ग्रास जो मिल रहा है वो ऐसी खराब होते जा रहा था। Times of drought become times of crisis when cattle died in large number, और अगर सूखा पड़ गया तो बड़ी समस्या का काम हो जाता था, बहुत सारे जानवर जो है लार्ज नंबर में उनकी डेथ होती थी। लेकिन सिखाया क्या है मैंने तुम्हें कि समस्या पे मत कभी भी फोकस करना, फोकस हमेशा समाधान पे करना, ठीक है, समस्या पर, पर नहीं, समाधान पर फोकस करो। तो समस्या तो थी, देखो this is the life lesson, उन्होंने कितना सफर किया बेचारों ने, लेकिन उन्होंने कभी भी अपनी परेशानियों पे नहीं देखा, उन्होंने देखा कि इन परेशानियों से बाहर कैसे निकला जाए, समस्या पे नहीं समाधान पे फोकस किया जाए। तो उन्होंने pastoralist adopted to the new times through various ways, ठीक है। तो ये जो मॉडर्नाइजेशन में जो सफर कर रहे थे ना, जो आहुति देना पड़ रही थी उन्हें, तो उन्होंने भी बोल दिया कि if you are in Rome do as the Romans do, ठीक है, जैसा देश वैसा वेश। तो उन्होंने क्या किया कि जो बदलते हालात में उन्होंने अपनी स्थिति को बदला, जैसा हमने इंडिया के केस में देखा था, they change the path of their annual movement. अब इन जनरल क्वेश्चन आ जाएगा कि we have seen that pastoralism in the modern world have seen many ups and downs and due to which the past life of the pastoralist communities have been affected, but how did they manage to survive till date? तो कैसे मैनेज कर गए वो? तो they change the path of their annual movement, reduce their cattle numbers, press for rights to enter new areas, लड़े भी अधिकारों के लिए अपने, exert political pressure on the government for relief, subsidy and other form of support, सरकार से मांग करी कि कुछ तो दो हमें, तुम हमारा जीवन ही खत्म करने पे तुले हुए हो, and demand a right in the management of forest and water resources so that, so that they can survive along with their cattle.
This were some of the ways which they derived out to survive in the harsh conditions. ठीक है, हार्श कंडीशंस में सर्वाइव करने के लिए उन्होंने ये तरीकों का इस्तेमाल किया। Pastoralist are not relics of the past. Pastoralist की अगर हम बात करें तो वो इतिहास के अवशेष नहीं है, वो इतिहास का एक अहम हिस्सा है। आप उन्हें ऐसा मत मानना कि हाँ वो तो पास्ट है, नहीं नहीं, ठीक है, they are still an integral part of our history, our society. तो पेस्टोरलिज्म को आप ऐसे मत समझो कि वो तो अवशेष है इतिहास का, आज भी एग्जिस्ट करते हैं and they play important role. ठीक है, एनवायरमेंटलिस्ट और इकोनॉमिस्ट जो है उन लोगों ने इस चीज को रिकॉग्नाइज किया है, क्या कि that pastoral nomadism is the form of life that is perfectly suited to many hill and dry regions of the world. ठीक है, हिली और ड्राई रीजन्स में जीने, जीना है अगर तो इसी तरीके से जिया जा सकता है पेस्टोरलिज्म नोमैडिज्म को फॉलो करके। So this was the lovely chapter, I guess you people enjoyed it. कैसा लगा आपको चैप्टर कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। ठीक है, हाउ वाज द चैप्टर, आपको एक नया पर्सपेक्टिव, नया सारी चीजें समझ में आई नहीं आई। हमारा चैप्टर यहाँ पे पूरी तरह से समाप्त होता है, पूर्ण आहुति देते हैं स्वाहा। History की बुक पूरी खत्म हो गई, आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट हो गया, ये चैप्टर भी पूरा कंप्लीट हो गया। I hope you guys really enjoyed it and how was this journey, do let me know in the comment section. Chapter हमारा यहाँ पे होता है समाप्त। उसी के साथ साथ मैं आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट देना चाहूंगा कि मैं Unacademy Plus पर पढ़ाता हूं। Unacademy Plus पर मेरी जो क्लासेस होती है Class 9 के लिए वो होती है मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे 8:45 टू 9:45। ठीक है, you people can enroll in these courses using the code DIGRAJ Digraj. Unacademy Plus पर जो Subscriptions हैं तो उन Subscription के प्राइसेस नॉर्मली ये होते हैं, सुनना। लेकिन, लेकिन इफ आई टेल यू कि if you are planning to take Subscription तो this is the right time to take Subscription. क्यों? क्योंकि देखो क्या है ना कि अभी स्पेशल प्राइस ऑफर चल रहा है, ठीक है, एक तरह से फ्लैश सेल है जो कि नवंबर 22 से स्टार्ट हुई है, कब तक है ये कोई कुछ नहीं बता सकता है। ठीक है, it may end any time, but this is the fact कि इस टाइम पीरियड में you can save up to 45%। ठीक है, तो आप जैसे मान लीजिए 4 महीने का Subscription लेते हैं तो you can save up to six, you can save up to 45%, क्योंकि वो Subscription आपको मात्र सिक्स थाउजेंड रुपीज, 6299 में मिल रहा है। तो if you are planning to take Subscription, this is the right time, hurry up, don't miss this offer. Subscription लेना है तो this is the best time. ठीक है, इसी के साथ हमारा चैप्टर समाप्त हुआ। I hope you guys really enjoyed it. अभी के लिए साइन ऑफ करता हूं और मिलेंगे इसी तरह से और बहुत सारे लेक्चर्स में। ठीक है, तो अभी तो लंब-, लंबी जर्नी तय करना है, अभी तो 9th ही खत्म हुई है। क्लियर हुआ? तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। Signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.